Hello students, welcome to my YouTube channel Lokendra Academy Mathematics. और कैसे हैं आप? देखिए, आज का ये जो वीडियो है उसमें लेक्चर सिक्स क्लास ट्वेल्व से रिलेटेड है, इवेल्युएशन ऑफ लिमिट। तो आज इस इवेल्युएशन ऑफ लिमिट में मैं आपको टू मेथड और बताऊंगा इस लिमिट को इवेल्युएट करने के लिए, ठीक है। तो पहला जो मेथड है evaluation of algebraic limit by using standard results. ये एक आपका स्टैंडर्ड रिजल्ट्स है। Limit x tends to a x n minus a n upon में x minus a is equal n a n minus one, where n belongs to Q, Q means rational number. N यहाँ पर कोई भी रेशनल नंबर हो सकता है। तो ये इस टाइप का एक स्टैंडर्ड रिजल्ट रहेगा और इसको हम डायरेक्ट इसकी वैल्यू को n a n minus one के इक्वल रख देंगे, ठीक है। तो जो एल्जेब्रिक फंक्शन जो दे रखा होगा लिमिट में, क्या एल्जेब्रिक जो फंक्शन की तो हम लिमिट निकाल रहे हैं, तो उसको या तो वो इस फॉर्म में दे रखा होगा या नहीं दे रखा होगा इस स्टैंडर्ड फॉर्म में। ये जो स्टैंडर्ड फॉर्म है इसमें या तो दे रखा होगा एल्जेब्रिक लिमिट का फंक्शन या नहीं दे रखा है, तो इस स्टैंडर्ड फॉर्म में हमें उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा और जैसे ये कन्वर्ट होगा इसको हम डायरेक्ट ये रख देंगे, ठीक है, इसको इसके इक्वल रख दिया जाएगा, आंसर आ जाएगा आपका, ठीक। तो मैं अभी इसका एक प्रूफ भी बताऊंगा कि ये कैसे बना, ठीक है। दूसरा आपका evaluation of limit when x tends to infinity, जब आपका इन्फिनिट को x tends कर रहा है तो उस समय पर ये कॉन्सेप्ट लगता है कि limit x tends to infinite one upon में x to the power n, ये पूरा जो फंक्शन है, हम जो भी फंक्शन होगा उसको हमें इस फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, अगर नहीं है तो इस फॉर्म में। ये फॉर्म क्या है कि न्यूमरेटर के अंदर प्योर कांस्टेंट रहेगा, न्यूमरेटर में आपका प्योर कांस्टेंट रहेगा और यहाँ डिनोमिनेटर के अंदर आपका फंक्शन रहेगा, x में रहेगा, तब उसकी वैल्यू जीरो के इक्वल होती है। ये कॉन्सेप्ट इसमें लगेगा जब x tends to infinite हो, ठीक है। और यहां पर n जो है वो आपका, अगर ये x जो है x की पावर n है तो n जो है वो आपका जीरो से बड़ा होना चाहिए। अगर जीरो हो जाएगा तो x की पावर अगर हम जीरो रख देंगे तो उसकी वैल्यू वन हो जाती है, तो x वहां से खत्म हो जाएगा, तो हम लिमिट को कहाँ रखेंगे वहां पर, ठीक है। तो इसलिए ये भी कंडीशन आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले मैं इसको पहला जो आपका जो इसका जो मेथड है एल्जेब्रिक लिमिट का, इस स्टैंडर्ड फॉर्म से हम कैसे निकालते हैं, ये डायरेक्ट इसको रखना है, लेकिन मैं इसका पहले प्रूफ बताना चाह रहा हूं आपको, ठीक है। इसको कैसे प्रूफ किया गया है, ये वैल्यू इसके इक्वल कैसे है, देखिए जरा इसका प्रूफ क्या है। Limit x tends to a x n minus a n upon में x minus a is equal n a n minus one, ये निकालना है प्रूफ हमको, ठीक है। इसको मैं यह लाइन खींच देता हूं, यहां से इसको क्वेश्चन को हम कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे मान लीजिए ये यहां से हो रहा है, इसका हम लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, क्या left hand side, left hand side is equal right hand side लाना है हमको, ठीक है। तो हम कोई भी लिमिट जो रहती है वो कब एग्जिस्ट करती है, जब उसकी left hand limit is equal right hand limit हो, तब हम ये कह सकते हैं कि उस फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, और left hand is equal right hand नहीं है तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। तो हमने क्या कर रखा है, अब हम लेफ्ट हैंड और राइट हैंड तो निकाल नहीं रहे हैं, ठीक है। हम ये एज्यूम करके चल रहे हैं कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल होगी, तो ठीक है। तो हम उस लेफ्ट हैंड और राइट हैंड को लिमिट को कंबाइन करके एक ही फंक्शन, एक ही लिमिट रख देते हैं हम पर, हम उसके लिए हम एक ही लिमिट का यूज करते हैं, ठीक है। क्या तो कहने का मतलब बात का ये है कि आपका लिमिट, इस बात का मतलब ये मैं कहना चाह रहा हूं कि limit x tends to a f of x ये एग्जिस्ट करेगी, ठीक है ना। ये एग्जिस्ट कब करती है, when limit x tends to a minus f of x is equal limit x tends to a plus f of x। कहने का मतलब मेरा ये है कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट, ये आपका लेफ्ट हैंड लिमिट और ये राइट हैंड लिमिट जब इक्वल होती हैं, क्या जब इक्वल होती हैं तब ये एग्जिस्ट करती है लिमिट। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, ये कंबाइंड लिमिट इन दोनों को नहीं निकाल रहे, हम डायरेक्ट इसी लिमिट को ये एज्यूम कर रखा है हमने कि ये दोनों लिमिट एग्जिस्ट करती हैं, तो फिर ये भी एग्जिस्ट करेगी। तो हम इसको अभी क्या दे रखा है, ये फॉर्म दे रखा है यहाँ पर, ये दे रखा है इस टाइप से, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड नहीं दे रखा है, ठीक है। तो हम ये इक्वल इसके इक्वल इसके, तो हम इसको ये भी लिख सकते हैं कि लिमिट, इस बात को हम ये भी लिखा जा सकता है, इसको, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसी को इक्वल करके ये भी लिख सकते हैं कि limit x tends to a f of x, ठीक है, इज इक्वल इसके, इसके इक्वल, ये आपका लिमिट इसके इक्वल या ये लिमिट इसके इक्वल, ठीक है, ये लिमिट इसके इक्वल या ये लिमिट इसके इक्वल, ये भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो हम इसमें यही काम करेंगे, ये लिमिट कंबाइन करके लिखा हुआ है तो हम इसको ये लिख सकते हैं कि limit x tends to a plus और x n minus a n upon में एक्स माइनस ए, ये लिखा जा सकता है इसको। या इसको मैं आपका जैसे ये कंबाइन करके लिमिट है एक तरह से, इसको हमने x tends to ए को यही जो है इसके इक्वल होगी, ये लिमिट इसको, इस पूरी लिमिट को हम इसके इक्वल रख सकते हैं, ठीक है, ये चीज लिख दी। या इसको राइट हैंड, ये राइट हैंड के इक्वल लिखी, इसको हम लेफ्ट हैंड के इक्वल भी रख सकते हैं या माइनस साइन के, दोनों में से किसी के इक्वल रखा जा सकता है ये, ठीक है। अच्छा, अब, अब हम ये लेफ्ट हैंड, ये राइट हैंड लिमिट है तो राइट हैंड हो या लेफ्ट हैंड लिमिट हो, तो इसको मैंने पहले वीडियो में बताया कि सॉल्व कैसे करते हैं। तो लेफ्ट हैंड लिमिट हो या राइट हैंड लिमिट हो तो हम क्या करते थे कि लिमिट इसको, ये जो आपका वैल्यू है ये इसको हम आपका एक्स, आपका यहाँ आपका इसको क्या लिख सकते हैं, ये रिप्लेस कर सकते हैं इसको h tends to 0, और जहां जहां x है, जहां जहां x है वहां क्या रखते हैं हम, a plus H, ये पुट करना है। जहां जहां x है वहां ये करना है, और आपका x tends to a plus को रिप्लेस करना है by h tends to 0 से, ये काम करना है बस इसमें। तो देखिए जहां x की जगह पर मैं ये रख दूंगा तो आपका a plus H का square minus a, a n square नहीं, सॉरी, a plus H का पावर n माइनस ए की पावर n, n है ये, ठीक है, अपॉन में x minus, नहीं नहीं यहाँ भी x है ना, यहाँ पे, यहाँ भी a plus H, यहाँ पर भी ये रख दिया हमने। जहां जहां x था, x कहाँ कहाँ पर था भाई, ये x है और ये x है, तो इन दोनों जगह पर हमें ये पुट करना है, x is equal a plus h। देखो a plus h का power n minus a n, यहां पर भी x था तो a plus h minus a, और ये replace x tends to a plus को h tends to 0, x tends to a plus को h tends to 0, ये रिप्लेस करना है, बस ये काम करना है, ठीक है। तो कभी भी हम कोई भी कंबाइंड लिमिट लिखी हो, ऐसे लिमिट है ये कोई, तो इसको हम लेफ्ट हैंड के इक्वल लिख सकते हैं या राइट हैंड के इक्वल लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये दोनों के इक्वल है, एग्जिस्ट तभी करती है, ठीक है। आगे अब मैं क्या करूँगा, इसमें से, इसमें से मैं कॉमन ले सकता हूँ ए, तो limit h tends to a zero, sorry, और यहाँ से ए कॉमन लिया तो ए कॉमन लेकर इस ब्रैकेट से जब बाहर आएगा तो ए की पावर एन हो जाएगा, a n one plus h upon में a n minus a n upon में ये कैंसिल हो गया या केवल एच बचा। देख लीजिए आप, चेक कर लें, ठीक। उसके बाद आगे देखिए, अब ये मैं यहाँ से मिटाई देता हूँ इसको। देखिए अब कैसे करेंगे सॉल्व इसको। देखिए ये ए एन और ए एन कॉमन आ रहा है और ए एन क्या है, कांस्टेंट है। तो मैंने एक ये भी फॉर्मूला बताया था कि limit x tends to a और के और f of x is equal k limit x tends to a और एफ ऑफ एक्स, मतलब कोई भी कांस्टेंट अगर क्वांटिटी है, ये तो आर्बिट्रेरी है, टू फोर फाइव कुछ भी हो, तो इसको हम लिमिट से बाहर ले लेते हैं। क्यों? क्योंकि वेरिएबल यहाँ पर क्या होता है, वेरिएबल जिसके x tends to ए, तो x जो है वो वेरिएबल है। ये पहचान करना होगा वेरिएबल क्या है, वेरिएबल की पहचान करना है लिमिट के अंदर। तो जो, जो टेंड्स टू में है, जो वेरिएबल, जो x tends to ए, जो टेंड्स कर रहा है इस क्वांटिटी की तरफ, वो आपका वेरिएबल है, वो क्वांटिटी वेरिएबल है। तो x है, यहाँ y tends to a तो y variable है, तो ये एफ एक्स में फंक्शन है तो k बाहर आ जाएगा। तो वही काम मैं यहाँ पर करूँगा, देखें जरा, तो ये इसको मिटा दो, ठीक है, ये बता चुका हूँ मैं इसको। तो ये आपका हो जाएगा ए बाहर आ जाएगा, तो ये आपका ए एन, देखो यहाँ से पहले कॉमन आएगा और कॉमन लेके फिर उसको मैं बाहर रख दूँगा, तो आपका limit h tends to zero और ये आपका वन प्लस एच अपॉन में ए की पावर एन और माइनस वन अपॉन में एच, चेक करें, ठीक है, ये ए बाहर निकाल दिया यहाँ से, ऐसा ऐसे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। अच्छा, अब हमने एक binomial theorem for any index, उसका एक एक्सपेंशन भी है, वो आपने पढ़ा हो, क्या है, one plus x की पावर n बराबर होता है one plus n x plus n n minus one upon में factorial two x square plus n n minus one n minus two upon में फैक्टोरियल थ्री और एक्स क्यू और फिर plus dot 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 ये आपका इन्फिनिट तक ये चलता जाता है, ठीक है। ये एक्सटेंशन बाइनोमियल थ्योरम में फॉर एन इंडेक्स, एन कोई भी इंडेक्स हो सकता है, ठीक है, पॉजिटिव इंटीजर के लिए नहीं कि पॉजिटिव इंटीजर नहीं, कोई भी एनी इंडेक्स, तो उसके लिए एक्सपेंशन आपने पढ़ा हो। तो देखिए यहाँ x की जगह पर ये वैल्यू हो गई, ये आपका x हो गया, ये आपका x हो गया, n यहाँ ये दे ही रखा है, ये आपका n है, ठीक है। तो वन प्लस एक्स की पावर n ये बराबर ये इसके चलता है ये पूरा, तो इसको हम इससे ओपन करेंगे, इसको इसको एक्सपेंड कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, तो ये आपका a की पावर n तो दे ही रखा है, ये a की पावर n और ये लिमिट और h tends to zero, इसको ओपन करें तो देखो one plus n x, n x तो एन एक्स तो ये वैल्यू है और एन तो इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा एन इंटू एच अपॉन में ए। फिर आगे वाला term n minus n n minus one upon में फैक्टोरियल टू और एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर की जगह पर एच अपॉन में ए का स्क्वायर, एच अपॉन में ए का स्क्वायर, ठीक है। बस ये दो टर्म ही ले लो, उसी से हो जाएगा काम। फिर डॉट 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 आपका ही चलता जाएगा और चलने के बाद में ये फिर मैंने आपका आगे चल के माइनस वन दे रखा है ये, ठीक है। क्या दे रखा है, माइनस वन, और इस पूरे के अपॉन में ये एच दे रखा है और ये ब्रैकेट यहाँ से ये पूरा क्लोज कर दिया। चेक करें आप, ठीक है। ये एक्सपेंशन, ये तो एक्सपेंशन है, ये आपका आगे, ठीक। यहाँ से चेक करें इसको, देखो आप इसको चेक कर लीजिए, देख लीजिए, आप इसको इसको फॉलो करना चाहें, इसको कॉपी करना चाहें कर लीजिए, ठीक है। आगे फिर इसको मैं मिटा रहा हूँ, देखिए। उसके बाद अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पर इस वन से ये माइनस वन कैंसिल हुआ जो कॉमन लिया गया था, इस एक्सपेंशन, इसको हमने एक्सपेंशन इससे ओपन कर दिया, ये जो एक्सपेंशन है ये आपका ये वाला एक्सपेंशन, इससे ये हमने इसको ओपन करा, इसको ओपन करने पर ये वन आया और ये माइनस वन चल ही रहा था, माइनस वन से प्लस वन कैंसिल हुआ। अब ये जो एच है इस एच को एच से इसको डिवाइड कर दो, इसको डिवाइड कर दो, ये सबको डिवाइड कर दो, तो क्या बचेगा आपका ए एन, तो ये चल ही रहा है बाहर, और लिमिट और एच टेंड्स टू ज़ीरो। देखो एच को एच, इस एच से इसको डिवाइड करो, इस एच से हर टर्म को डिवाइड करते जाओ, तो देखो इससे ये एच यहाँ कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा यहाँ पर अंदर, ये बचेगा आपका एच अपॉन में ए, नहीं सॉरी एन, एन अपॉन में ए, एन अपॉन में ए, एच से एच कैंसिल हो जाएगा, ये एच जो है ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब ये इसी एच से इसको डिवाइड करूंगा तो यहाँ एच स्क्वायर है, तो यहाँ एच स्क्वायर से ये एच से एच स्क्वायर जब कैंसिल होगा तो एच यहाँ बचेगा, यहाँ नहीं बचेगा, यहाँ पूरा एच कैंसिल हो रहा है क्योंकि यहाँ भी पावर वन है और यहाँ भी पावर वन है, तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, एच फिनिश, यहाँ से, यहाँ से खत्म हो गया एच। लेकिन इसमें स्क्वायर है तो एक एच बचेगा, मीन्स ये ऐसा हो जाएगा एन और ये एन माइनस वन अपॉन में फैक्टोरियल टू और आपका ये एच अपॉन में ये ए स्क्वायर ऐसा बचेगा। और आगे वाला जो टर्म है वो क्यू वाला है, देखो जरा ये जरा क्यू एक्स क्यू, तो उसमें भी एच बचेगा, ठीक है। तो ये प्लस डॉट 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 ऐसे बस इसको सब में एच बचेगा, ठीक है। और ये आपका चलते रहे और ये आपका यहाँ से गया, इतना हो गया, ठीक है, ये हो गया। अच्छा अब क्या है, ये आपका डॉटेड आपका ये अब आपका ए ए एन, और अब देखिए जरा, अब मैं इसमें लिमिट एच टेंड्स टू जो जीरो है इसमें हर टर्म में मैं रखूंगा। तो रखने के बाद देखो इस टर्म में तो एच है ही नहीं, तो यहाँ तो एन अपॉन में ए बचा, उसके बाद एन और ये एन माइनस वन और अपॉन में फैक्टोरियल टू और ये ए और है, और यहाँ एच की जगह पर ये ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पर यहाँ देखो ज़ीरो रख दूंगा मैं, और आगे वाला टर्म है उसमें भी ज़ीरो रख दूंगा, तो ये सब ज़ीरो हो जाएंगे क्योंकि एच जो है वो हर टर्म में है, dotted dot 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 सब सारे टर्म में एच है, पहले टर्म को छोड़कर केवल। तो इसका मतलब क्या है कि सारे टर्म ज़ीरो हो जाएंगे, तो आपका ये एन अपॉन में ए और प्लस ये zero plus zero plus zero dot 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 सारे ज़ीरो हो जाएंगे ये, तो सारे ज़ीरो मतलब बचा क्या, सब ज़ीरो को इसमें जोड़ेंगे तो एन बाई ए बचा, और ये आपका ए एन इंटू एन अपॉन में ए, ए की पावर यहाँ वन है, ऊपर ले जाने पर क्या हो जाएगा माइनस वन, तो N A N into A minus one, base same है तो पावर ऐड हो जाती है, तो N A N minus one यही लाना था, N A N minus one, N A N minus one, check करें जरा, N A N minus one, यही प्रूफ करना था, हेंस प्रूफ्ड।
ठीक, तो ऐसे इसको निकाला जाता है। ठीक है, अच्छा अब देखिए जरा, ये समझ में आ गया होगा। तो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस लेते हैं हम, ठीक है। और एक कॉन्सेप्ट ये सेकंड वाला अभी देख लो जरा, ये क्या है, ये वाला कॉन्सेप्ट देखिए जरा। जैसे ये आपका दे रखा है कि ये ज़ीरो क्यों होता है, कि limit x tends to infinite और वन अपॉन में x n is equal zero क्यों है। जब मैं इसको यहाँ x tends to infinite को यहाँ x की जगह पर रखूंगा तो ये रिजल्ट क्या बनेगा आपका, इन्फिनिट, वन अपॉन में इन्फिनिट हो जाएगा ये। अच्छा, और इन्फिनिट क्या होता है? इन्फिनिट होता है कोई नंबर अपॉन में जीरो, कोई नंबर, एनी नंबर अपॉन में जीरो। तो हम इसको वन अपॉन में कोई नंबर, मैं सपोज करो मैंने इसको मान लिया ए अपॉन में जीरो, इस इन्फिनिटी को, बस इन्फिनिटी को हम ए अपॉन में जीरो, बी अपॉन में जीरो, सी अपॉन में जीरो, कोई भी रख सकते हैं, क्योंकि कोई नंबर अपॉन में जीरो इन्फिनिट होता है। तो इसको हम ऐसे रिप्लेस कर सकते हैं। अब ये एक फ्रैक्शन हो गया, इसको हम पलट सकते हैं वन इंटू जीरो अपॉन में ए, मीन्स आपका जीरो जीरो अपॉन में ए हो जाएगा। वन का जीरो में मल्टीप्लीकेशन जीरो अपॉन में ए, और कोई आपका ऊपर जीरो, न्यूमरेटर में जीरो अपॉन में कोई नंबर है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, ये हम जानते हैं। इसलिए ये डायरेक्ट हम इसको डायरेक्ट जीरो के बराबर रखेंगे, ये कॉन्सेप्ट ये है, ठीक। लेकिन यहाँ कंडीशन क्या है कि न्यूमरेटर में प्योर कांस्टेंट होना चाहिए, डिनोमिनेटर में एक्स वाला टर्म होना चाहिए, मतलब फंक्शन, ये आपका ये फंक्शन में चलेगा। और एक्स की पावर का मामला है तो ये आपका वन से जीरो से ग्रेटर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट इसका है सेकंड वाला का, evaluation of algebraic limits when x tends to infinite means limit x tends to infinite one upon में x n is equal zero. ये कॉन्सेप्ट ऐसा क्यों होता है वो ये है, ठीक है। अब हम कुछ, कुछ क्वेश्चंस लेते हैं। देखिए, तो मैं इसको अब मिटाई देता हूं। देखिए कुछ क्वेश्चंस लेते हैं अब, अब जरा, जैसे लिमिट क्वेश्चन फर्स्ट आपका limit x tends to 2 और x की पावर 10 माइनस x की power 10 minus 1024 upon x minus two, इसकी वैल्यू कैसे निकलेगी? ठीक है, ये क्वेश्चन है यहाँ पर, ये क्वेश्चन पहला। दूसरा आपका, दूसरा ऐसा है कि limit x tends to 9, x tends to 9 और x की पावर थ्री बाई टू, x की power three by two minus twenty seven upon में x minus nine, इस, इसको हम कैसे फाइंड करेंगे, इसको हम कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। और भी है लिमिट, जैसे चलो मैं इन दोनों को लेता हूं, फिर उसके बाद में आगे लेते हैं, ठीक है। देखिए जरा, जैसे पहला क्वेश्चन जरा, तो ये यहाँ फंक्शन दे रखा है, फंक्शन हमारा ये दे रखा है, ये पूरा फंक्शन है, ऐसे एक ये फंक्शन दे रखा है। अब आप इससे मैच करें, हमारे पास क्या दे रखा है कि limit x tends to a x n minus a n upon में x minus a is equal n a n minus one होता है। ये है, ये अभी हमने प्रूफ किया है, ये इसके बराबर होता है कि नहीं होता है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले बिल्कुल इस फॉर्म में, ये एक बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये क्या आपका स्टैंडर्ड फॉर्म है, ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है। इस बिल्कुल सेम ऐसा बनाना है इस फंक्शन को। देखो यहाँ पर कुछ तो बना हुआ है, जैसे x minus a, x minus a की जगह पे x minus two ये बना हुआ है, x की पावर n, x की पावर टेन, कोई इंटीजर भी हो सकता है या रेशनल नंबर हो सकता है, अपॉन वाला हो सकता है, ठीक है ना, फ्रैक्शन हो सकता है, इंटीजर हो सकता है। तो ये टेन है यहाँ पर, x की पावर n या x की पावर टेन, यहाँ माइनस ए की पावर n, लेकिन यहाँ नहीं है, ये नहीं, ये काम खराब कर रहा है, ये नहीं बना हुआ है, ठीक। तो हमें इसको इस रूप में कन्वर्ट करना है और उसके बाद फिर फॉर्मूले को लगाना है, ठीक है। ये सिस्टम है इसका, क्लियर हो गया। तो देखिए जरा, तो मैं क्या इसको ये नहीं लिख सकता कि limit x tends to two x की पावर टेन माइनस टू की पावर टेन अपॉन में x minus two. क्यों? क्योंकि टू की पावर टेन को अगर हम सॉल्व करेंगे तो यही वैल्यू आएगी। चेक करें तो इसको ऐसा लिखा जा सकता है, ठीक। अब आप मैच करें इससे, अब इससे आप मैच करें x की पावर, अब हमारा जो फॉर्मूला क्या है वो लिमिट जनरल फॉर्म क्या है, standard form x tends to a x n a n upon में x minus a is equal n a n minus one. Match करें जरा, तो देखो इससे, इससे मैचिंग करें जरा, इसको, इसको और इसको मैच करें तो देखो ए की जगह पर क्या है यहाँ पर टू, ए टू, एन की जगह पर क्या है टेन। चेक करिए आप, ए की पावर एन या टू की पावर टेन, ये वैल्यू देखो मैचिंग हो रही है। एक्स एक्स दे रखा है, x minus a x minus two, और देखो ए ए यहाँ दोनों जगह रहता है तो यहाँ टू और टू है, बिल्कुल हो गया मैचिंग। और एक्स टेंड्स टू ए तो x tends to two, x tends to two two two, x tends to a a a और एन एन, ये दोनों पावर इक्वल होनी चाहिए और यहाँ पावर वन वन रहना चाहिए, तो यहाँ पावर वन वन है। तो इसको हम इसके बराबर रख सकते हैं, तो इसको हम किसके बराबर रख सकते हैं, ठीक है। और सबसे पहले इस, इस, इस फॉर्मूले को लगाने से पहले सबसे पहले तो वही काम करना है, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन करके चेक करना है कि डायरेक्ट हम इसको कुछ भी ना करें, हम इसको, हमें यही क्वेश्चन दे रखा है, इसको मैं डायरेक्ट टू वैल्यू यहाँ पर रखूं, तो रखने पर ये यहीं से फाइनाइट आ रहा है क्या, इसकी आवश्यकता न पड़े, ऐसा हो ऐसा तो देखो इसको डायरेक्ट पहले डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन करना है पहले क्वेश्चन में, हमें क्या करना है, डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन करना है इसमें, ठीक है। तो देखो जरा, तो ये जीरो में इसको हो जाएगा टू की पावर क्या हो जाएगा, डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन करने पर क्या बनना है, ये आपका टू की पावर टेन माइनस ये टू की पावर टेन अपॉन में टू माइनस टू, तो ये कैंसिल हुआ, ये कैंसिल हुआ, मीन्स आपका जीरो अपॉन में जीरो। तो फॉर्म कैसा बनना है आपका, जीरो अपॉन में जीरो बनना है, फाइनाइट वैल्यू नहीं निकल के आ रही है, ठीक है। तो पहले आप डायरेक्ट ही चेक करना है और ये फॉर्म बनना है तो फिर हमें, फिर हमें कोई इस स्टैंडर्ड फॉर्म की तरफ हमको मूव करना है, ठीक। पहले आप डायरेक्ट ही वैल्यू को रख के चेक करना है, ये काम करना है पहले, सबसे पहले यही काम करना है। तो देखो ये इसमें हमने डायरेक्ट जब हमने टू को रखा तो टू की पावर टू, और फिर आपका इसको ये वन जीरो टू फोर को हमने ये लिख दिया था, टू की पावर टेन लिखा जा सकता है। तो देखो यहाँ टू की पावर टेन और ये टू की पावर टेन, ये कैंसिल हुआ जीरो, टू माइनस टू ये कैंसिल हुआ तो जीरो पॉइंट जीरो बन गया। तो, तो इसका मतलब है फाइनाइट वैल्यू नहीं आ रही है। फाइनाइट वैल्यू आ, आ गई होती है टू फोर फाइव ऐसा कुछ होता, वैल्यू आ गई होती तो वो आंसर था, ठीक है। तो नहीं है, ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म बनना है, ठीक है। तो हम फिर क्या करेंगे, यहाँ पर हम इसी सिस्टम को लगाएंगे, इस स्टैंडर्ड फॉर्म को ही यूज करेंगे। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में हमने ये कन्वर्ट कर दिया। देखो अब इससे मैच करें तो ये पूरा किसके इक्वल होता है, इसके इक्वल होता है, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा क्वेश्चन डायरेक्ट। देखो N A N minus one, तो एन की जगह पर आपका ये क्या हो जाएगा टेन और टू है ना, ये आपका, और आपका टेन माइनस वन, ये हो गया, ये हो गया एक तरह से। एन, एन की जगह पर टेन लिख दिया, ए, ए की जगह पर ये टू लिख दिया, और फिर एन माइनस वन मतलब टेन माइनस वन, तो आपका ये हो जाएगा टेन इंटू टू की पावर कितना हो गया, ये नाइन हो गया, टू की पावर नाइन हो गया, ठीक। अब आपका इसका मल्टीप्लाई कर दो, आपका ये जो है तो टेन इंटू टू की पावर नाइन, तो two into two into two into two into two into two, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ। भाई टू की पावर नाइन का मतलब है टू का नाइन बार मल्टीप्लिकेशन, नाइन हो गए ना, one two three four five six seven eight nine. अब इनका मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई करने पर देखो यहाँ तक का कितना हो जाएगा ये थर्टी, ये आपका इनका टू फोर टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन और ये thirty two, thirty two sixty four, और सिक्सटी फोर और आपका यहाँ तक हो गया ना, one two three four five, five का थर्टी टू हो जाता है, फाइव का फिर सिक्सटी फोर हो गया और सिक्सटी फोर का फिर टू, तो ये आपका हो जाएगा सिक्सटी फोर का, ये आपका सिक्सटी फोर, और सिक्सटी फोर में डायरेक्ट आप एट का कर दो, डायरेक्ट एट, तो आपका ये आपका एट फोर जा थर्टी टू का टू कैरी थ्री और आपका आठ, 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 ये आपका फोर्टी एट और ये आपका फाइव वन, ठीक है, तो ये आपका आ गया, ठीक है। और एक बार और मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वैल्यू आ जाएगी। देखो जरा, एक बार और मैं मल्टीप्लाई कर दूं इसमें तो देखो फोर और ये आपका टू और ये आपका टेन, ये आ गया वैल्यू, ठीक है। टेन हो जाएंगे ना फिर एक और, एक बार इसमें ये नाइन का मल्टीप्लिकेशन है, तो ये आपका आंसर, ये आपका अब आ गया वन फाइव वन और टू और zero, this is final answer, ऐसा, ठीक है। ये सिस्टम आपको करना है। ये क्या आपका फाइनाइट वैल्यू, क्या वैल्यू आ रही है, ये फाइनाइट आ रही है, ये फाइनाइट क्वांटिटी है, finite, finite quantity, finite quantity निकलनी चाहिए हमें, वही निकालना है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस करना है। आगे देखिए, अब देखिए जरा, अब ये क्वेश्चन कैसे होगा, ये वाला देखो, limit x tends to nine, x की power three by two minus twenty seven upon में एक्स माइनस नाइन। तो देखो यहाँ नाइन है, यहाँ नाइन है, यहाँ ट्वेंटी सेवन है, यहाँ भी मुझे नाइन में कन्वर्ट करना है। तो क्या लिख सकते हैं हम इसको, limit x tends to nine x की power three by two minus nine का power three by two upon में एक्स माइनस नाइन। चेक करें, देखो जरा मैं इसको जब सॉल्व करूंगा नाइन की पावर थ्री बाई टू, तो इसको मैं ये लिख सकता हूँ कि थ्री का पावर स्क्वायर और इसका भी पावर थ्री बाई टू, तो टू से ही टू कैंसिल हुआ, तो थ्री की पावर थ्री मीन्स आपका ट्वेंटी सेवन। तो ट्वेंटी सेवन को हम ये लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, क्योंकि इसे सॉल्व करने के बाद ट्वेंटी सेवन आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो हम ट्वेंटी सेवन की जगह पर ये रिप्लेस कर देंगे इसमें, ठीक, जो मैंने अभी यहाँ किया। क्यों किया ऐसा? क्योंकि मुझे स्टैंडर्ड फॉर्म बनाना है। देखो यहाँ पर ए ए ए, यहाँ पर नाइन नाइन और ये भी नाइन सेम बनाना है, इसलिए ऐसा काम किया जा रहा है, ठीक है। तो ये किसके इक्वल होता है हमारा, अब ये क्या हो जाएगा आगे, तो देखो यहाँ ए की वैल्यू क्या है, ए इज इक्वल क्या हो गया नाइन, और एन इज इक्वल क्या हो गया थ्री बाई टू, ये वैल्यू आ गई यहाँ से निकल के। इससे अगर कंपेयर करें तो क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। ये क्या होता है आपका limit x tends to a x n minus a n upon में x minus a is equal n x n n a n a n minus one, ये फॉर्मूला है। तो बस ये बराबर पूरा किसके इक्वल है, इसके है। तो इसी तरीके से ये पूरा किसके इक्वल हो जाएगा, एन और ए की वैल्यू ये है, तो बस एन ए की वैल्यू यहाँ रखना है, बस ये काम करना है, ठीक है। तो आपका एन मतलब थ्री बाई टू और ए आपका नाइन और नाइन का पावर फिर ये three by two minus one, तो ये आपका थ्री बाई टू और ये हो जाएगा आपका नाइन का पावर कितना हो जाएगा आपका थ्री बाई टू, तो ये आपका वन बाई टू बचा, चेक करें, ठीक है। ये बीच में इन टू है और ये आपका three by two into three nine को मैं और क्या लिख सकता हूँ, थ्री का स्क्वायर, और इसके ऊपर भी वन बाई टू लगा हुआ है तो टू से ही टू कैंसिल हो गया आपका, ये three by two into three ये बचा, मीन्स आपका nine by two finite value. This is answer, final answer. क्या है आपका फाइनाइट वैल्यू है, फाइनाइट क्वांटिटी निकल के आ रही है, यही निकालना है, फाइनाइट निकालना है आंसर को, ठीक। नाइन अपॉइंट टू की कोई वैल्यू है, नाइन अपॉइंट टू का वैल्यू होती है, ठीक है, नाइन अपॉइंट में ये टू, ठीक है। तो इस टाइप से ये क्वेश्चंस ये करना है, ठीक है। आगे ये स्टैंडर्ड फॉर्म है ये, ठीक है।
अब जैसे, जैसे एक क्वेश्चन और भी है, जैसे एक क्वेश्चन ये दे रखा है कि आपका लिमिट क्वेश्चन दे रखा है, जैसे limit x tends to a, limit आपका x tends to a, ठीक है, और ये आपका x की पावर m माइनस ए की पावर m अपॉन में x की पावर n माइनस ए की पावर n, ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा था, हमने तो ये पढ़ा था स्टैंडर्ड फॉर्म, ये जो लिखा हुआ है कि limit x tends to a और x n minus a n upon x minus a is equal n a n minus one, ये पढ़ा है हमने, तो ये रिजल्ट है। मतलब ऊपर पावर एन एन और यहाँ पावर नीचे वन वन रहता है, लेकिन ये इससे मैच कुछ कर रहा है कुछ नहीं कर रहा है। नीचे भी पावर वन से ग्रेटर है, ऊपर भी पावर वन से ग्रेटर है, तो इससे मैच एकदम मैचिंग नहीं है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस एक्सप्रेशन को इस इधर कन्वर्ट करना है। भाई ऊपर पावर एन एन तो नीचे पावर वन वन डिनोमिनेटर में ऐसा रहता है जब ये इसके इक्वल होता है, लेकिन यहाँ दोनों जगह वन वन नीचे नहीं है, वहाँ एम एम या एन एन। तो पहले हम इसको इसमें कन्वर्ट करेंगे। देखो जरा कैसे, मैं इसको क्या ये नहीं लिख सकता, limit x tends to a, ठीक है, और आपका x की पावर m माइनस ए की पावर m और अपॉन में x माइनस ए और फिर अपॉन में x की पावर n माइनस ए की पावर n अपॉन में x माइनस ए, क्या ये नहीं लिखा जा सकता ये?
पूरा सिस्टम। क्यों? क्योंकि ए एक्स माइनस ए, एक अगर x माइनस ए से x माइनस ए कैंसिल हो जाएगा तो फिर से यही आ जाएगा निकल के। तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। और ऐसा क्यों लिख रहा हूं मैं, ऐसा मैं क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि मुझे ये फॉर्म लाना है, स्टैंडर्ड फॉर्म जो है इसमें कन्वर्ट करना है इसको। तो क्या मैं इसको ये लिख सकता हूं, क्योंकि इसको कैंसिल करने से फिर से वही वैल्यू आ रही है, वैल्यू में नो चेंज, ठीक है। तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। देखिए जरा, बस यही कॉन्सेप्ट था। अब यहाँ एक कॉन्सेप्ट और लगेगा कि देखिए अब यहाँ दो फंक्शन हो गए एक तरह से, एक ये हो गया और एक ये हो गया। तो यहाँ से एक लिमिट का एक और फार्मूला याद रखें कि लिमिट अगर ऐसा है कि limit x tends to a, मैं साथ के साथ कराई जाता हूँ, जैसे कांस्टेंट वाला था कि कांस्टेंट है तो उसको बाहर निकाल देते हैं, ऐसी एक एल्जेब्रा ऑफ लिमिट, लिमिट्स के भी कुछ रूल्स हैं, जैसे कांस्टेंट है तो उसको बाहर निकाल देते हैं, या आपका कोई फंक्शन ऊपर एफ ऑफ एक्स है और नीचे आपका जी ऑफ एक्स है, दो फंक्शन ऐसे दे रखे हैं तो हम इनमें लिमिट दोनों में अलग-अलग लगा सकते हैं, ठीक है। लिमिट इसको मैं ये लिख सकता हूँ, limit x tends to a f of x upon में limit x tends to a और जी ऑफ एक्स, ये ऐसे लिखा जा सकता है, ठीक। तो देखिए यहाँ पर ये मान लीजिए आपका एफ ऑफ एक्स है और ये आपका जी ऑफ एक्स है, तो इसमें भी लिमिट दोनों में मैं अलग-अलग लगा दूंगा, ठीक है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि limit x tends to a और x m minus a m upon में x माइनस ए, ठीक, और अपॉन में फिर limit x tends to a और x n minus a n upon में x माइनस ए, इसको ये लिख सकते हैं। समझ में आ गया? इसको ये लिखा जा सकता है, लिमिट को अलग-अलग लगाया जा सकता है। अब देखिए जरा, अब बन गया कि नहीं हुई फॉर्म? ये फॉर्म देखो x की पावर m m और यहाँ पावर वन वन, x की पावर यहाँ n n, यहाँ पावर वन वन, तो इसमें अलग लगेगा वो फॉर्मूला, इसमें नीचे वाले में अलग लगेगा ये स्टैंडर्ड फॉर्म। न्यूमरेटर में ये अलग लगेगा, ये न्यूमरेटर में अलग लगेगा, डिनोमिनेटर में अलग लगेगा, तो क्या हो जाएगा रिजल्ट इसका? देखो ये m, इसको मैं ऊपर क्या लिख सकता हूँ, m a m minus one, ये लिखा जा सकता है, ठीक। अपॉन में यहाँ n a n minus one, ये लिखा जा सकता है, क्लियर। आगे m अपॉन में n, इसको a को आप ऊपर ले जाइए तो इसको हम ये भी लिख सकते हैं कि ए की पावर एम माइनस वन और फिर प्लस वन और माइनस एन, ये लिख सकते हैं। ये मैं ऊपर ले जाऊँगा, ऊपर लेकर के इसके साइन बदल जाएँगे, बदलने के बाद में दोनों, दोनों बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएँगे। तो ये एन माइनस वन, तो ये माइनस एन और प्लस वन कर दिया, तो इससे ये वन से ये कैंसिल हो गया। रिजल्ट आपका एम अपॉन में एन ए की power m minus n, this is final answer. Finite value निकल के आ गई। जीरो अपॉन जीरो या इन्फिनिट अपॉन इन्फिनिट ऐसा कुछ नहीं बन रहा है। तो सभी में पहले तो वही काम करना है, वो भी ध्यान रखें, फिर से बोलना नहीं है। सबसे पहले आप इसमें रख के देखिए जीरो अपॉन जीरो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सबसे पहले तो आप यही काम करना है। देखो जरा, सबसे पहले मैं ये कुछ नहीं कर रहा, ठीक है ना, उसको मैं बार बार नहीं कर रहा, उसको आप चेक कर लीजिए। तो देखो इसको मैं जीरो ए रखूँगा तो देखो यहाँ ए रखूँगा तो क्या हो जाएगा आपका, ए की पावर एम माइनस ए की पावर एम अपॉन में यहाँ, यहाँ भी आपका ए की पावर एन माइनस ए की पावर एन। तो देखो ये कैंसिल हुआ, ये कैंसिल हुआ, क्या आया आपका, क्या आया आपका जीरो अपॉन में जीरो, जीरो अपॉन में जीरो फॉर्म बन रहा है। ठीक है, डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन से पहले आपको चेक करना है, जीरो पॉइंट जीरो बन रहा है, और तो फिर हम इस टाइप से इसको आंसर को लाएँगे। ठीक है, ये फाइनाइट निकालना है वैल्यू को, ये आपका ऐसा हो गया। तो इस टाइप से कुछ क्वेश्चंस हैं। ठीक है, अब मैं उसका सेकंड वाला कुछ उसके क्वेश्चंस कराता हूं। देखिए उसमें क्या करना है। देखिए अब जो सेकंड पैटर्न है, सेकंड जो कॉन्सेप्ट है उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन, वो क्या है अभी मैंने बताया ये वाला पैटर्न, ये formula limit x tends to infinite one upon में x n is equal zero, ये कॉन्सेप्ट लगेगा। ठीक, अभी मैंने बताया ये जीरो क्यों होता है वो भी समझा दिया है। इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हैं, देखें जरा।
देखिए क्वेश्चन आपका पहला, limit x tends to infinite और a x square plus b x और प्लस सी, और ये आपका नीचे d x square plus E x और प्लस एफ, ऐसा कुछ क्वेश्चन है ये। एक ये क्वेश्चन है। दूसरा आपका इधर से ले लेते हैं, limit x tends to infinite और रूट में x square plus x minus one और माइनस रूट में एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, क्लियर। देखिए जरा अब ये कैसे होगा क्वेश्चन। तो पहले तो इसमें डायरेक्ट पुट करिए, डायरेक्ट दोनों में, ये पहला क्वेश्चन जैसे और ये दू-, दूसरा जो है, इन दोनों में पहले वैल्यू को ये इन्फिनिट है ना, इसको डायरेक्ट पुट करें। तो जब मैं x की जगह पर देखो यहाँ इन्फिनिट रखूँगा, यहाँ इन्फिनिट रखूँगा, तो इन्फिनिट प्लस इन्फिनिट और प्लस कोई कांस्टेंट क्वांटिटी, इन्फिनिट में कुछ भी हम ऐड करेंगे, infinite plus infinite plus c means infinite. कैसा फॉर्म आ रहा है, कैसा फॉर्म बन रहा है, zero upon sorry infinite upon में इन्फिनिट। कैसा बन रहा है, इन्फिनिट अपॉन में इन्फिनिट, ये फॉर्म बन रहा है यहाँ पर। देखें जरा भाई, ऊपर मैंने इन्फिनिट रखा, ये इन्फिनिट हो जाएगा, एक्स आया यहाँ पर, यहाँ भी इन्फिनिट हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा एक तरह से ये आपका infinite plus infinite plus c, ये बनेगा ऊपर, नीचे infinite plus infinite plus f. तो इन्फिनिट में इन्फिनिट में इन्फिनिट में इन्फिनिट ऐड करेंगे तो बड़ा वाला इन्फिनिट एक तरह से और बड़ा हो गया वो, और फिर कोई कांस्टेंट क्वांटिटी ऐड कर देंगे तो ये क्या आ गया आपका इन्फिनिट, ये पूरा रिजल्ट इन्फिनिट और ये भी पूरा result infinite, means form infinite upon में इन्फिनिट क्रिएट हो रहा है, मींस इनडिटर्मिनेट फॉर्म।
इनडिटर्मिनेट फॉर्म क्रिएट हो रहा है, ठीक। इससे पहले जो भी क्वेश्चंस हुए उसमें जीरो अपॉन जीरो ये क्रिएट हो रहा था, ठीक, वो भी इनडिटर्मिनेट इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, ये भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, ये भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, ठीक। अच्छा, अब हम क्या करेंगे ऐसी स्थिति में, मैंने बोला डायरेक्ट हम इसमें पहले पुट करेंगे, ठीक है, और ये फॉर्म बनना है, फाइनाइट वैल्यू नहीं है। तो अब आप न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में जब ऐसा स्थिति बने तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर और ये जो भी आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर है, इनमें आपका जो x की पावर हाईएस्ट क्या है यहाँ, एक्स स्क्वायर, भाई ये पॉलिनोमियल है, ये क्वाड्रेटिक है, ये भी क्वाड्रेटिक है, तो क्वाड्रेटिक का मतलब है कि x की पावर टू हाईएस्ट है, तो एक्स स्क्वायर से आप न्यूमरेटर के हर टर्म को और एक्स स्क्वायर से डिनोमिनेटर के हर टर्म को डिवाइड कर दो, ये काम करना है, dividing, dividing every terms of numerator and denominator by x square. Highest से, x से नहीं करना, एक्स स्क्वायर जो हाईएस्ट पावर है उससे करना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका ये limit x tends to infinite, जब मैं इसको डिवाइड करूंगा भाई हर टर्म को, इसमें भी एक्स स्क्वायर से इसमें भी, तो कोई वैल्यू में चेंज नहीं होगा, तो आपका एक्स स्क्वायर अपॉन में एक्स स्क्वायर, तो ये कैंसिल हुआ, तो क्या बचा एक्स, ए बचेगा, ए प्लस यहाँ बी अपॉन में एक्स बचेगा, यहाँ पर यहाँ सी अपॉन में एक्स स्क्वायर बचेगा, ठीक, अपॉन वही काम यहाँ करना है मुझे, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों में काम करना है ये, तो आपका ये क्या होगा, डी बचेगा और ये आपका ई अपॉन में एक्स बचेगा और यहाँ एफ अपॉन में एक्स स्क्वायर बचेगा। देख लीजिए जरा, ठीक। आगे अब आप इस कॉन्सेप्ट को यहां पर लगा दीजिए, किसको, अब आपको ये कॉन्सेप्ट यहां पर लगाना है। क्या है कॉन्सेप्ट कि वन अपॉन में इन्फिनिट, सॉरी वन अपॉन में एक्स की पावर एन, मतलब limit x tends to infinite जब हो, x tends to limit x tends to infinite one upon में एक्स की पावर एन इज इक्वल जीरो के बराबर होता है, ये बता दिया है हमने। यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर लगाना है। देखो मैं लिमिट को जब ये टर्म है ये टर्म है अलग अलग लगाऊंगा, ठीक है ना, तो देखो यहाँ जो है यहाँ एक्स नहीं है तो ये बचेगा केवल, तो ये बचेगा, ए ही बचेगा जिंदा और सब काम खत्म, ए सॉरी। अच्छा, जब मैं x tends to sorry limit x tends to infinite a के साथ लगाऊंगा तो यहाँ x है ही नहीं, तो a बचेगा। अब मैं limit x tends to infinite इसके साथ अटैच करूंगा तो ये कॉन्सेप्ट लग रहा है यहाँ पर, देखो ऊपर कोई x नहीं है, अपॉन में x, अपॉन में x, क्या होता है ये पूरा रिजल्ट, ये क्या हो गया एक तरह से limit x tends to infinite b upon में x is equal zero, limit x tends to infinite c upon में x square is equal zero, ये सारे जीरो के बराबर होते चले जाएंगे। ऐसे ये, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, सारे जीरो हो जाएंगे इस कॉन्सेप्ट से, ठीक है। तो आप लिमिट सब में अलग-अलग करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट उसको लिख सकते हैं, ठीक है। मैं इसको समझा दिया, मैंने कहा ये जब इसमें लगेगा और इसमें लगेगा, मान लो limit x tends to infinite और ए, इसकी वैल्यू ए आएगी, क्योंकि यहाँ एक्स है ही नहीं, यहाँ एक्स है ही नहीं, तो ए आएगा यहाँ से, तो ये ए निकला है, ठीक है, ये ए निकला। तो ये हम इसको कैसे लिख सकते हैं आगे, ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ लगना है। तो ये कैसे हो जाएगा, तो ये आपका डायरेक्ट लिख दूंगा मैं a plus zero plus zero upon में ये यहाँ d बचेगा, तो d plus zero plus zero means a upon में d, this is final answer, ये आ गया आंसर। तो इस टाइप से इस क्वेश्चंस को करना है। जो हाईएस्ट पावर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में है, ठीक है, और तो उस पावर से आप न्यूमरेटर के हर टर्म को और डिनोमिनेटर के हर टर्म को डिवाइड कर देना है। करने के बाद में ऐसी पोजीशन बनेगी और फिर लिमिट को limit x tends to infinite इसके साथ, limit x tends to infinite b upon में एक्स के साथ, limit x tends to infinite c upon में एक्स स्क्वायर के साथ, सबके साथ अलग-अलग अटैच करेंगे तो ये कॉन्सेप्ट लगेगा वहां पर। तो ये सबको जीरो कर देगा, केवल जहां एक्स नहीं है इनको छोड़कर ए अपॉन में डी आंसर आ जाएगा, ठीक। आगे, और इस वीडियो को आप शुरू से लेके स्टार्टिंग से और एंड तक देखिए, तभी इसमें कुछ आपको समझ में आएगा, ठीक है। इसमें ये नहीं है कि स्टार्टिंग में कुछ देख लिया फिर लास्ट में कुछ देख लिया, ऐसा नहीं। स्टार्टिंग से एंड तक हर वीडियो को आप देखिए और इसको पसंद आया होगा आपको, मैं इस टाइप से पढ़ा रहा हूँ कि पसंद आएगा ही आपको, ठीक है। तो इस वीडियो को आप फिर शेयर भी करिए, उसको लाइक भी करिए, ठीक है, और बेल आइकन बटन दबाना भी मत भूलिए। ये सारे काम आप करिए, सब्सक्राइब भी करिए इसको, ठीक है, और इस हर वीडियो को आप स्टार्टिंग से एंड तक देखिए।
जब ही आप इसमें कुछ प्राप्त करेंगे, ठीक है। आगे अब मैं इसमें क्या करूँगा, ये तो हो गया क्वेश्चन। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसको देखिए आप, limit x tends to infinite root में x square plus x minus one और minus root x square x square plus one, ये क्वेश्चन है, ठीक है। माइनस वन ही है ना, नहीं नहीं नहीं, ये माइनस नहीं है, प्लस है भाई, ये प्लस है, ये भी यहाँ प्लस का साइन है, मुझे ऐसा लग रहा था भाई माइनस है प्लस है, तो ये प्लस है, देखो, ठीक है। हाँ, ये x square x square plus x plus one, ठीक है, ये है क्वेश्चन, ठीक है। अब देखिए जरा, अब इसमें फिर से आप इसको इन सबसे पहले तो इसको पुट करिए यहाँ पर, इस x tends to infinite को जरा पुट करना, तो देखो ये इन्फिनिट इन्फिनिट क्या बन गया एक तरह से, infinite plus infinite plus one means आपका इन्फिनिट, पूरा का रिजल्ट इन्फिनिट, सारे इन्फिनिट ऐड करके इन्फिनिट। फिर यहाँ भी माइनस, ठीक है, ये वाला मामला, तो ये आपका इन्फिनिट और प्लस वन, ये भी आपका इन्फिनिट प्लस वन, मतलब ये भी इन्फिनिट बना, तो इन्फिनिट माइनस इन्फिनिट, ये भी इन्फिनिट, रिजल्ट क्या, फॉर्म क्या बनना आपका यहाँ पर, ये वाला बनना है, फॉर्म बनना है आपका कि इन्फिनिट माइनस इन्फिनिट, ठीक है, ये फॉर्म बनना है। ये, ये भी एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, इनडिटर्मिनेट फॉर्म है ये भी, ठीक। इन्फिनिट माइनस इन्फिनिट, ये इस टाइप का क्वेश्चन बनना है। अब देखिए कैसे करना है। तो अब हम अभी इससे पहले क्वेश्चन कैसा था कि न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों जगह एक्सप्रेशन दे रखा था, लेकिन यहाँ न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में तो कुछ है ही नहीं, न्यूमरेटर में ये तो हॉरिजॉन्टल एक्सप्रेशन दे रखा है एक तरह से। तो ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए हमें न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में एक तरह से इसको कन्वर्ट करना है पहले, ठीक है। तो हम इसको हम रेशनलाइजिंग करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, हम इसको रेशनलाइजिंग करेंगे। Limit x tends to infinite. तो देखो रेशनलाइजिंग करने का तरीका क्या बताया था मैंने, इसी का ये एक, एक आपका ये रूट रेडिकल साइन में, एक ये रेडिकल साइन में है, तो इसके बीच में जो साइन है माइनस, इसका अपोजिट साइन करके प्लस करके इसी नंबर का ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है इसमें, बस ये काम करना है। तो देखिए root X square plus x और प्लस वन और माइनस, ये तो दे रखा है वैल्यू एक्स स्क्वायर और प्लस वन, ये तो यहाँ दे ही रखा है। अब इसमें इंटू करना है इसका जस्ट अपोजिट साइन प्लस करके, दूसरा आपका root x square plus x plus one और प्लस रूट एक्स स्क्वायर और प्लस वन, ये इसका मल्टीप्लाई, तो ये डिनोमिनेटर में करना पड़ेगा। तो ये आपका root x square plus x plus one plus root x square plus one, ठीक। इसका अपोजिट साइन करके ऊपर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दिया। आगे देखिए limit x tends to infinite, infinite, देखिए यहाँ a minus b a plus b identity लग गई, तो ये क्या हो जाएगा, रूट हट जाएगा, आपका x square plus x plus one और माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस वन, साइन बदल जाएगा यहाँ पर। ए माइनस बी और ए प्लस बी क्या होता है, a square minus b square के इक्वल होता है, ठीक है। तो स्क्वायर जब होता है तो ये इस पर ए स्क्वायर, ये स्क्वायर रूट हट जाएगा, यहाँ से हट जाएगा और ये साइन चेंज हो जाएगा अंदर का। और इसके नीचे root x square plus x plus one और plus root x square plus one, देखो एक्स स्क्वायर से ये एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, चेक करें। आगे इसको limit x tends to infinite, ठीक है, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर और ये वन से ये माइनस वन कैंसिल हुआ, बचा क्या, एक्स बचा, ऊपर क्या बचा, एक्स अपॉन में, अब देखिए जरा, अब मैं क्या करूंगा, ऊपर तो एक्स बचा, अब मैं इसमें नीचे जो है इसमें से और इसमें से हाईएस्ट पावर यहाँ क्या है, एक्स स्क्वायर, यहाँ हाईएस्ट पावर क्या है, एक्स स्क्वायर, तो इसमें से मैं एक्स स्क्वायर कॉमन लूंगा और वो एक्स स्क्वायर जब रूट से बाहर आएगा तो एक्स हो जाएगा। क्लियर हो गया, एक्स, और अंदर फिर क्या बचेगा इसमें, एक्स स्क्वायर अंदर कॉमन लिया ये, एक तरह से ये हो गया। देखिए इधर देख लीजिए, इस बात को समझ में नहीं आ रहा हो तो देखो ऐसे हो गया ये, ये x square plus x plus one, मैंने अंदर x com x square common लिया, एक्स स्क्वायर कॉमन लिया तो वन प्लस वन अपॉन में एक्स, एक्स एक्स कैंसिल हो गया, वन अपॉन में एक्स स्क्वायर, ये ऐसा हो जाएगा। और ये पूरा टर्म इनटू ये टर्म, तो यहाँ से रूट से जब एक्स स्क्वायर बाहर लूंगा तो ये एक्स ऐसा हो जाएगा, ये ए ऐसे वन प्लस वन अपॉन में एक्स प्लस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर, ये ऐसा लिखा जाएगा, ठीक है, ये यहाँ ऐसा लिखा है, तो वन प्लस वन अपॉन में एक्स प्लस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर ऐसा हो गया, ठीक है, ये मैंने इसको ऐसे लिख दिया।
यही काम मुझे इसमें करना है सेम, ठीक है ना। देखिए तो ये मैं यहाँ मिटा देता हूँ इसको, ये आपका limit x tends to infinite x, अब हाँ ये अभी लिखा नहीं ना यहाँ, ये प्लस करके, सॉरी ये प्लस करके ये एक्सप्रेशन, इसमें से भी x कॉमन लेना है ऐसे ही, तो x कॉमन लूँगा तो रूट में आपका वन प्लस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर ये बचेगा। चेक करें। अब क्या करना है, देखिए इसमें से और इसमें से देखो ये x जो है ये x कॉमन आ रहा है, ठीक है। अब मैं इधर से ऊपर से मिटा देता हूँ इसको। देखिए ये कॉमन आ रहा है तो limit x tends to infinite, ऊपर x है ही, नीचे भी x कॉमन आ रहा है, ये इसको बाहर निकालो तो x कॉमन आया तो अंदर बचा आपका रूट वन प्लस वन अपॉन में x प्लस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर और प्लस दूसरा जो रेडिकल साइन है उसमें वन प्लस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर। चेक करें, इस x से ये x कैंसिल हो गया, ठीक। अब आप जो आपका इन्फिनिट अपॉन इन्फिनिट में जो बनाता उसको, अगर हम इसमें डायरेक्ट, अगर इसको पहले मैंने बताया इससे पहले भी कि कैंसिलेशन को पहला प्रीफरेंस, उसके बाद में वैल्यू को पुट करना है। अगर मैं इसको कैंसिल नहीं करूंगा, इसको यहाँ रख दूंगा तो फिर इन्फिनिट अपॉन में इन्फिनिट हो जाएगा ये तो। तो ये हमने कैंसिल किया, कैंसिल करने के बाद limit x tends to infinite one upon में root one plus one upon में एक्स प्लस वन अपॉन में x square plus root one plus one upon में एक्स स्क्वायर। चेक करें, ऐसा हो गया, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर आप चेक करें, फिर से वही कॉन्सेप्ट लग रहा है, ये वाला देखिए जरा, वन अपॉन में एक्स, इसके साथ इस लिमिट को इसके साथ अटैच करूंगा, इसी को इसके साथ, इसी को इसके साथ, इसी को वन के साथ, इसी को इस वन के साथ, इसी को इसके साथ। तो जहां जहां वन है, जहां एक्स नहीं है वहां तो वन ही बचेगा, और इसमें जब ये कॉन्सेप्ट लगेगा तो इससे मैच कर रहा है तो ये जीरो कर देगा। तो ये डायरेक्ट आपका आंसर इसका ये निकल के आ जाएगा कि ये वन अपॉन में root one plus zero plus zero plus root one plus zero, ऐसा हो जाएगा। चेक करें, ये देखिए वन, यहाँ लिमिट लगेगा, ये इसको यहाँ लगाऊंगा, कोई चेंज नहीं। इसमें अंदर रूट में अंदर ले जाऊंगा तो यहाँ वन में लगाऊंगा, नो चेंज। इसके साथ लगेगा तो जीरो, इस कॉन्सेप्ट से। इसके साथ लिमिट लगेगा तो जीरो, वन अपॉन में x square means one upon में एक्स की पावर एन, एन की जगह पे यहाँ क्या है टू है, यहाँ क्या है वन है, यहाँ टू है, ठीक। ये जीरो, इसी कॉन्सेप्ट से ये सब जीरो, ये वन, तो ये आपका ये ऐसा बचेगा। उसके बाद वन अपॉन में ये रूट वन प्लस ये रूट वन, भाई वन में जोड़ेंगे तो वन, और उसके बाद में वन का root one upon one plus one means आपका one by two. This is final answer. Finite value आ रहा है, वैल्यू कैसी है, फाइनाइट क्वांटिटी है, ठीक, यही हमको निकालना है। वन बाई टू का कोई मीनिंग है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए, ठीक है। और मैं फिर से इस बात को कह रहा हूँ कि वीडियो को आप स्टार्टिंग से एंड तक देखेंगे तभी आप उसमें कुछ समझेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।